समर सिंह पर जिस चीज़ को लेकर सबसे ज़्यादा आरोप लगाया जा रहा था कि वह akanksha dubey को पैसे नहीं देता था, वो आकांक्षा से काम तो करवाता था लेकिन आकांक्षा को उस काम के बदले पूरे पैसे नहीं देता था। यह आरोप आकांक्षा के परिवार द्वारा लगातार लगाया जाता था, लेकिन ऐसा है या इसका नहीं है, इसका कोई सबूत आकांक्षा के परिवार के पास नहीं था। लोग ये भी सोच रहे थे कि जिसकी बेटी का मौत हुआ है वो अलग-अलग तरह के आरोप लगा रहा है, लेकिन अब इस मामले में एक नई गवाह मिल गई है। आकांक्षा की दोस्त एक दूसरी एक्ट्रेस ने ये बयान दिया है कि आकांक्षा को उनके काम के बदले उसके अनुसार जो मेहनताना होता था उनको कभी पूरा नहीं दिया जाता था, कभी भी उनको पूरी फीस नहीं दी गई। खास बात यह है कि जिसने भी ये सारी बातें बताई है उस लड़की पर आरोप लगाया जा रहा था कि ये समर सिंह से मिली हुई है। वो लड़की जो आकांक्षा की मौत के बाद मुंबई से बनारस आई थी, उस पर आरोप है कि उसने आकांक्षा की लाश को जल्दी जल्दी पुलिस से लेकर उसको बिना एम्बुलेंस में लादे कैसे भी एक खुली गाड़ी में लेकर वो आकांक्षा के मृत शरीर को बनारस के मणिकर्णिका घाट ले गई और जल्दी जल्दी आकांक्षा का अंतिम संस्कार करवा दिया। बीच में जब भोजपुरी की गायिका और एक्ट्रेस निशा पांडे ने आकांक्षा की मां को कॉल करके लाश को नहीं जलाने, उसका अंतिम संस्कार नहीं करने की हिदायत दी थी, उन्होंने बताया कि अगर वो मृत शरीर को जला देंगी तो सारा सबूत मिट जाएगा। तो यही लड़की थी जो निशा पांडे को गाली दे रही थी, उनको फ़ोन करके उनके फ़ोन को लेकर काट दिया। उस लड़की का नाम है अनुराधा सिंह। ऐसे तो ये लड़की अनुराधा सिंह आकांक्षा की दोस्त है, वो खुद को आकांक्षा की सबसे अच्छी दोस्त उनकी बहन बताती है, लेकिन जब से आकांक्षा की मौत हुई है तब से इस लड़की पर आरोप लगा है कि यह आरोपियों के साथ मिली हुई है। और अभी अनुराधा सिंह ने मीडिया में आकर आकांक्षा से जुड़ी बहुत सारी बातें बताई है, जिसके बारे में हम वीडियो में आगे चर्चा करेंगे। पर उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। जिस दिन आकांक्षा की मौत हुई थी उस दिन एक लड़की शाम होते होते तक चर्चा में आ गई थी और जिसका नाम है अनुराधा सिंह। इस लड़की के बारे में गायिका निशा पांडे ने खुलासा किया था। जब निशा ने आकांक्षा के परिवार से बात करने की कोशिश की तो वे लोग उस समय आकांक्षा की लाश को लेकर बनारस के मणिकर्णिका घाट जा रहे थे। निशा ने आकांक्षा की मां से कहा कि आप लोग लाश को मत जलाइएगा, अगर आप लाश को जला देते हैं, अंतिम संस्कार कर देते हैं तो जो भी सबूत है वो समाप्त हो जाएगा। उसके बाद आप अपराधियों को सजा नहीं दिला पाएंगे, आपकी बेटी को न्याय नहीं मिल पाएगा। जब आकांक्षा की माँ ये सारी बातें सुनकर लाश को नहीं जलाने के लिए कहती हैं, तब तक एक लड़की उनसे फ़ोन छीनती है और निशा को गाली देकर फ़ोन काट देती है। इसके बाद ये लड़की लाश जलाती है, पूरे टाइम लाश के पास बैठी रहती है। उसके बाद मुंबई वापस लौट जाती है और इसके बाद आरोप लगाया जाता है कि ये लड़की आरोपियों के साथ मिली हुई थी। यह सबूत खत्म करने के लिए आकांक्षा का अंतिम संस्कार करवाने के लिए मुंबई से बनारस आई हुई थी। लेकिन कल आकांक्षा की मां और यह लड़की अनुराधा सिंह एक मीडिया चैनल से जुड़े हुए थे, दोनों आमने सामने थे। तब आकांक्षा की मां अनुराधा पर कई सवाल खड़ा कर रही थी, उससे कई सवाल पूछ रही थी। वो अनुराधा को जलाकर भाग क्यों गई? आकांक्षा की मां ने एक संदिग्ध आदमी पर भी सवाल उठाया कि उनके साथ जो एक लड़का था जिसको मनोज मनोज वो कह रही थी वो कौन था, और यहाँ अनुराधा सिंह फंसती हुई नजर आई, वो इसका जवाब नहीं दे पा रही थी। अनुराधा ने बताया कि वो बनारस के बारे में नहीं जानती थी, इसलिए उनके किसी दोस्त ने उस आदमी को मदद के लिए भेजा था। और जब अनुराधा से पूछा गया कि वो आकांक्षा को समर को कैसे जानती है, तो समर पर जो आकांक्षा का पैसा नहीं देने का जो आरोप लगता है उसमें क्या सच्चाई है? तो इस पर अनुराधा का जवाब था कि वो आकांक्षा को एक एयरपोर्ट पर मिली थी, वो दोनों साथ में शूटिंग करने के लिए लंदन गई हुई थी और वहीं पर दोनों की दोस्ती हो गई। साथ ही समर को लेकर अनुराधा ने बताया कि वो समर को पर्सनली नहीं जानती हैं, वो समर से आकांक्षा के गृह प्रवेश पर मिली थी। साथ ही आकांक्षा समर से फ़ोन पर बात करती थी तो इसके द्वारा वो समर को जान गई थी। और अनुराधा ने बताया कि कई बार आकांक्षा को वो समर से पैसे के लिए कंप्लेन करते हुए, लड़ाई झगड़ा करते हुए सुनी है। वो समर से पैसे मांगती थी। अनुराधा ने बताया कि आकांक्षा को कभी भी उनके काम के पूरे पैसे नहीं दिए जाते थे। अगर उनके एक गाने का फीस साठ सत्तर हज़ार है तो कभी भी उसका पूरा पैसा उनको नहीं मिलता था, बल्कि वह अपनी ज़रूरत के अनुसार जब समर से पैसे मांगती थी, जब लड़ती थी, तो समर उनको छोटा छोटा अमाउंट करके दस बीस हज़ार रुपये भेजता था। यानी आकांक्षा का परिवार जो आरोप लगा रहा था कि समर सिंह उनकी बेटी को उनके काम का पूरा पैसा नहीं देता था, आकांक्षा के काम के पैसे को वो अपने पास रखता था और इसके कारण आकांक्षा का ढेर सारा पैसा समर के पास बाकी था। परिवार के लोगों के अनुसार यह रकम करोड़ों में है, लेकिन परिवार के ये आरोप का कोई सबूत नहीं मिल पा रहा था। पर अब अनुराधा सिंह ने इस बात को स्वीकार लिया है। उन्होंने यह साफ साफ कर दिया है कि समर आकांक्षा के पैसे को अपने पास रखता था, उनकी पूरी फीस को वो नहीं देता था। बाकी आप लोग इस पर क्या राय रखते हैं, कमेंट करके हमें अपनी राय जरूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।